मेरी भांजी रात को मेरे गले लगकर ही अपने कमरे में सोने जाती थी। जैसे ही वे गले लगकर चली जाती तो मैं गहरी नींद में सो जाती थी। सुबह उठकर देखती तो मेरे बदन पर कपड़े नहीं होते थे। आखिर उसके गले लगते ही मुझे क्या हो जाता था जो मैं इस कदर गहरी नींद में सो जाती थी। एक दिन मैंने अपने कमरे में कैमरा लगा दिया। उसके बाद मैंने कैमरे में जो देखा उसे देखकर तो मेरी रूह कांप गई। मैंने देखा कि मेरी भांजी ने तो मेरा नाम रूही है। मेरी शादी तीन साल पहले हुई थी। मेरे ससुराल परिवार में मेरे पति महेश और उनके बहन की बेटी यानी कि मेरी भांजी रहती थी, क्योंकि मेरे सास ससुर बहुत पहले ही गुजर चुके थे। उसके बाद महेश ने अपनी छोटी सी भांजी ले आए और उसका पालन पोषण किया और उसे पढ़ाई लिखाई करवाना शुरू किया। महेश पढ़ाई के साथ साथ एक प्राइवेट कंपनी में भी नौकरी करते थे। जब से मैं इस घर में आई थी पूरे घर की जिम्मेदारी मैंने उठा लिया था। अब महेश बेफिक्र से अपने काम में अच्छे से ध्यान देने लगे थे, क्योंकि पहले उन्हें अपनी भांजी का भी ध्यान रखना पड़ता था, लेकिन वे जिम्मेदारी मैंने अब अपने सर पर ले ली थी। तो महेश अपनी पढ़ाई के साथ साथ काम में भी गुजारते गए। आज सुबह सुबह बहुत ज़्यादा खुशी का माहौल बना हुआ था, क्योंकि महेश की मेहनत रंग ले आई थी। महेश काम के साथ साथ पढ़ाई में भी बहुत आगे थे और हमेशा से ही दिन रात मेहनत करते थे, जिसका फल उन्हें आज मिल चुका था। महेश की सरकारी नौकरी लग गई थी और इतनी बड़ी पोस्ट पर सरकारी नौकरी लगना कोई आम बात तो नहीं थी, लेकिन महेश ने ये सब कर दिखाया था। अब तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि मैं भी ये पूरे गर्व के साथ कह सकती थी कि मेरा पति एक सरकारी नौकरी करता है, क्योंकि अक्सर मुझे अपनी सहेलियों के बीच ये सुनने को मिलता था कि तुम्हारा पति तो प्राइवेट कंपनी में जॉब करता है और हमारे पति तो सरकारी नौकरी करते हैं। क्योंकि मेरी जितनी भी सहेलियाँ थीं वे हमेशा से ही घमंडी थी। मुझे उनके बातों का बुरा नहीं लगता था, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे मन में ये बात ज़रूर था कि इनकी भी सरकारी नौकरी लग जाए और भगवान ने हमारा सुन भी लिया। खैर, अब हमारे दिन अच्छे आ चुके थे। मेरी भांजी यानी कि अंजलि की भी पढ़ाई लिखाई अच्छे से हो रही थी। अंजलि केवल सत्रह साल की थी। उसके कॉलेज में अभी अभी एडमिशन लिया था। अब अंजलि की पढ़ाई के साथ साथ मेरी भी जिम्मेदारी महेश बखूबी निभाने लगे थे। आज तक मुझे किसी भी तरह की कोई कमी महसूस नहीं होने दी। मैं जो भी चीज़ मांगती थी महेश मेरे बोलने से पहले ही वे चीज़ हाजिर कर देते थे।
इतना प्यार करने वाला और नेक दिल पति पाकर मैं अपनी किस्मत पर राज कर रही थी, लेकिन मेरी खुशी ज़्यादा दिन तक कहाँ टिकने वाली थी। शायद भगवान को भी मेरी खुशी रास नहीं आई। एक बड़े एक्सीडेंट में मेरे पति महेश का देहांत हो गया। अब तो मानो मेरे ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। मैं बिल्कुल टूट चुकी थी, क्योंकि इतना प्यार करने वाला पति को मैं बिल्कुल भी खुद को संभाल नहीं पा रही थी। मैं तो पूरी तरह टूट चुकी थी, लेकिन जैसे तैसे मैंने हिम्मत करके खुद को और अंजलि को संभाला और इस दुख की घड़ी का सामना किया। लेकिन अब बात यहाँ तक आ चुकी थी कि अंजलि की पढ़ाई कैसे करवाई जाए और पूरे घर की ज़िम्मेदारी भी थी। मेरे पास ना तो कोई काम था और ना ही मुझे इतना नॉलेज था कि मैं कोई काम करूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी भी नहीं थी और ससुराल में आने के बाद तो महेश ने सारी ज़िम्मेदारी ले रखी थी। तो मुझे किसी भी तरह से कोई भी चीज़ की पता नहीं था। लेकिन मुझे अंजलि की पढ़ाई भी तो करवानी थी, क्योंकि बचपन से उसने अपने माता पिता को खो दिया और अब अपने मामा को भी खो दिया था। उसके ऊपर क्या बीत रही थी मैं अच्छी तरह समझती थी, लेकिन मैं उसकी पढ़ाई में कोई बाधा नहीं आने देना चाहती थी। जिस तरह महेश उसका ख्याल रखते थे, उसकी प्रकार मुझे भी उसका ख्याल रखना था। मुझे उसको उसके माता पिता और मामा की कमी महसूस नहीं होने देनी थी, इसीलिए मैं काम की तलाश में निकल गई। मुझे अंजलि ने कहा था कि मामी, मुझे पढ़ाई लिखाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोगों के घरों में झाड़ू पोछा करके दो वक्त की रोटी का जुगाड़ कर लेंगे, बस यही बहुत है। लेकिन मैंने अंजलि की बात नहीं मानी, क्योंकि मैं उसे पढ़ाई लिखाई करवाना, एक अच्छे इंसान बनाना चाहती थी, उसे उसके पैरों पर खड़ा करना चाहती थी, इसीलिए मैं काम के तलाश में निकल गई। दरअसल महेश के पास ज़्यादा धन दौलत नहीं थी और ना ही ज़्यादा ज़मीन जायदाद थी। पहले उसकी प्राइवेट नौकरी की वजह से घर चलता था और अब उसके बाद उसने सरकारी नौकरी कर ली थी, जिस वजह से हमारे अच्छे दिन थे। लेकिन पैसे जोड़ नहीं पाए, क्योंकि महेश को नौकरी लगे ज़्यादा दिन नहीं हुए थे कि उसका देहांत हो गया, इसीलिए घर में जमा पूंजी भी नहीं थी। खैर, मैं तो शहर में काम की तलाश में निकल गई और मुझे एक कंपनी में काम भी मिल गया। सैलरी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन कम भी नहीं थी। मैं दिन रात मेहनत करके अंजलि को अच्छी ज़िंदगी देना चाहती थी, इसीलिए मैं कंपनी में काम करने लग गई। लेकिन सवेरे उठकर घर का काम करने के बाद मैं काम पर निकल जाती और शाम को थकी हारी घर पर आती और अंजलि को खाना खिला देती और ख़ुद खाना खाकर सो जाती। खैर, मुझे नींद तो नहीं आती थी। महेश की यादें मुझे हर रोज़ सताती थीं, लेकिन मेरे पास उसका कोई इलाज नहीं था, इसीलिए मुझे इन सबको झेलना ही था। खैर, कभी खुशी तो कभी गम को झेलते हुए ऐसे ही दिन बीतते जा रहे थे। मेरी भांजी को हमेशा से ही एक आदत थी कि वे सोने से पहले हमेशा मेरे गले लगकर सोती थी। जब से मेरी शादी इस घर में हुई थी तब से मेरी भांजी हमेशा ही मेरे गले लगकर अपने कमरे में सोने जाती थी। महेश अक्सर उसे चिढ़ाते रहते थे मेरे तो कभी भी गले लगकर नहीं सोई। मैं क्या तुम्हारा मामा नहीं हूँ? तभी वे कहती है कि मामा आप तो मेरे मामा नहीं भगवान हो, लेकिन मामी से बढ़कर कुछ भी नहीं है। ये मेरी माँ और मामी दोनों हैं, इसीलिए मुझे उनके गले लगने पर बहुत सुकून मिलता है और अच्छी नींद भी आती है, इसीलिए मैं मामी के गले लगती हूँ। खैर, अपनी भांजी के गले लगकर मैं भी सो जाती थी, लेकिन मैंने कुछ दिनों से एक चीज़ को नोट करना शुरू किया था कि पहले पिछले दो तीन दिनों से जब भी मेरी भांजी मेरे गले लगकर अपने कमरे में चली जाती थी, उसके बाद से मैं इतनी गहरी नींद सो जाती थी कि मुझे पता ही नहीं चलता था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। जब से महेश का देहांत हुआ था उसके बाद से मैं इतनी गहरी नींद में आज तक कभी नहीं सोई थी। दिन भर इतना काम करती थी फिर भी मुझे नींद नहीं आती थी। महेश की यादें मुझे सोने ही नहीं देती थी। लेकिन अब पिछले दो तीन दिनों के बीच मुझे बहुत नींद आ रही थी। मुझे तो इसके पीछे कुछ अजीब सा लग रहा था कि मुझे इतनी नींद क्यों आ रही है। पहले मुझे नींद का ज़रा भी एहसास नहीं होता था, लेकिन जैसे ही मेरी भांजी मेरे गले लगकर कमरे से बाहर जाती थी उसके बाद से मानो मैं बेहोशी की हालत में चली जाती थी और बिना खाए पिए ही सो जाती थी। सवेरे जब उठकर देखती थी तो कभी मेरे कपड़े उथल पुथल होते थे तो कभी मेरे बदन पर कपड़े ही नहीं होते थे। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है मेरे साथ। इस कदर रात को मेरे कपड़े कौन उतारता होगा और घर में तो सिर्फ मैं और मेरी भांजी ही रहते थे। और हमारा घर इस कदर बना हुआ था कि अंदर से आगे दरवाज़ा खिड़की बंद कर ली जाए तो हमारी परमिशन के बिना कोई अंदर नहीं आ पाता। और मैं तो सोने से पहले पूरे घर की तलाशी लेकर और अच्छे से कमरे बंद करके सोती थी। तो फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा था? पहले तो मुझे इस बारे में कुछ भी सोचना ठीक नहीं लग रहा था। मुझे लगा कि शायद मेरी थकावट का कारण होगा, क्योंकि दिन भर इतना काम करने के बाद मैं पूरी तरह थक जाती थी और नींद आ जाती थी और नींद में हो सकता है कि मैं खुद ही ऐसी हरकत कर लेती थी, क्योंकि अक्सर इंसान सपने में जो देखता है वैसे वैसे हलचल करता रहता है। शायद इसी वजह से मैं अपने कपड़े उतार लेती थी। वे वजह से ऐसे ख्यालों में पड़ना मुझे ठीक नहीं लगा, लेकिन फिर मुझे लगा कि ऐसा तो नहीं हो सकता क्योंकि मैं काम तो आज से नहीं कर रही, पिछले कितने महीनों से मैं काम कर रही हूँ और तब तो मुझे इतनी थकान नहीं हुई, तो अब कैसे हो सकती है। और भला थकान होती है तो इस कदर अचानक मेरी नींद कैसे लग जाती है, और वे भी अंजलि के गले लगने के बाद। अब तो मुझे अंजलि पर भी अजीब सा शक लगने लगा था कि कहीं अंजलि तो नहीं कुछ कर रही है। लेकिन मैंने फिर मन में ख्याल आया कि नहीं, अंजलि मुझसे इतना प्यार करती है और मुझे माँ का दर्जा देती है, मुझे उसके बारे में ऐसा सोचना नहीं चाहिए। लेकिन हर समय मेरे दिमाग में यही बात दौड़ती थी कि आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है, मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था।
ये बात किससे पूछूं, किसके साथ शेयर करूं जो मुझे इस उलझन से निकाल सके। इस तरह काफ़ी दिन निकल गए, लेकिन ये हरकतें कम नहीं हुई। अब तो मेरे साथ कुछ और ही ज़्यादा होने लगा। मैं रात को जिस तरह सोती थी उस तरह सुबह बिल्कुल भी नहीं उठती थी। मेरे पूरे कपड़े बदन से गायब होते थे और मेरा पूरा शरीर इस तरह टूटता था जैसे मानो मुझे कितनों ने रौंदा हो। अब तो मेरा शक चरम सीमा पर पहुंच चुका था कि ज़रूर कुछ ना कुछ मेरे साथ गलत हो रहा है जिससे मैं बिल्कुल अनजान हूँ। इस तरह मेरे शरीर पे कपड़े गायब होना, इस तरह गले लगने के बाद अचानक से गहरी नींद में सो जाना और सवेरे उठने के बाद मेरा पूरा बदन दर्द के मारे टूटना, ये सब कोई वहम या फिर कोई थकान नहीं थी। उसके पीछे मुझे बड़ी साजिश लग रही थी। मैंने तभी एक दिन अंजलि से पूछा कि अंजलि, मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है, क्या तुम्हें इस बारे में कोई खबर है? तभी अंजलि काफ़ी घबराई हुई अंदाज में कहने लगी कि नहीं मामी, ऐसी कोई बात नहीं है और वैसे भी घर में कौन आता है, ज़रूर आप थकान के मारे सो जाती हैं और नींद में ये सब हरकतें कर लेती होंगी और सवेरे जब आप उठती हो तो आपको ऐसा कुछ लगने लग जाता है। मुझे अंजलि की बातों में ज़रा भी सच्चाई नज़र नहीं आ रही थी, क्योंकि जिस तरह वे बोल रही थी उसके आवाज़ में हलचल थी और वे नज़रें भी मुझसे मिला नहीं पा रही थी। मुझे पूरा शक हो गया था कि ज़रूर अंजलि कुछ ना कुछ कर रही है, क्योंकि वे आज से पहले कभी भी मुझसे बात करते हुए इतनी घबराई नहीं थी जितना आज मेरे साथ सवाल को पूछने पर घबराई थी। फिर मैं अपने कमरे में आ गई। मैंने मन में तो कुछ और ही चल रहा था। मेरे मन में ये था कि अंजलि ज़रूर किसी लड़के के चक्कर में है और रोज़ रात को मुझे कोई नशा वगैरह देकर किसी लड़के से मिलने के लिए जाती है। लेकिन फिर मैंने सोचा कि अगर वे ऐसा कुछ करती है तो मेरे शरीर के साथ ये हलचल कैसे और मेरे शरीर से कपड़े गायब कैसे होते हैं। अब तो घबराहट से मेरे पूरे रोंगटे खड़े हो चुके थे। मेरा पूरा बदन पसीने से लथपथ, हट के मारे मेरी जान निकल रही थी। मैं समझ ही नहीं पा रही थी कि आखिर क्या माजरा है, मैं कैसे इस समस्या से बाहर निकलूं, मुझे कुछ भी समझ नहीं आया। अब मुझे पता लगाना था आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है। तभी मेरे मन में विचार आया कि मैं अपने कमरे में कैमरा फिट करवा देती हूँ, उसके बाद सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, सारी सच्चाई मेरे सामने आ जाएगी। यही सोचकर मैं जब काम पर गई तो कुछ पैसे उधार लेकर कैमरा ले आई और जब अंजलि कॉलेज गई हुई थी तो मैंने अपने कमरे में कैमरा फिट करवा दिया। कैमरा इतना छोटा था कि किसी को भी आसानी से दिखाई नहीं दे रहा था और आज मैं पूरी तरह निश्चिंत हो चुकी थी कि रात को मेरे साथ क्या होता है ये सब उस कैमरे में रिकॉर्ड हो जाएगा और कल सारी बातें मेरे सामने आ जाएगी। इसी संतुष्टि में मैंने और अंजलि ने शाम का खाना खाया और हम लोग सोने की तैयारी करने लगे। तभी अंजलि मेरे कमरे में आई और बोली कि मामी, आज तो गले लगकर ही नहीं, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा कि मैं अंजलि के गले लगूं, क्योंकि जब मैं अंजलि के गले लगती हूँ उसके बाद से मेरी हालत ऐसी हो जाती है कि मैं चाहकर भी अपनी आँखों को खोल नहीं पाती हूँ। लेकिन मैं उसे मना भी नहीं कर सकती थी क्योंकि मैं उसका दिल नहीं दुखाना चाहती थी। महेश की भांजी से मैं उतना ही प्यार करती थी जितना कि मैं महेश से करती थी। कभी भी उसे किसी चीज़ की कमी नहीं आने देना चाहती थी, तो इसी छोटी सी बात के लिए उसका दिल मैं क्यों दुखाती। खैर, ऐसा सोचकर मैं अंजलि के गले लग गई। जैसे ही अंजलि रूम से बाहर गई, मेरी आंखें अपने आप बंद होना शुरू हो गईं और जैसे ही मैं बेहोशी की हालत में जाने लगी, गहरी नींद ने मुझे इस कदर जकड़ लिया कि मैं कुछ भी नहीं बोल पाई और ना उठ पाई और अपने बिस्तर पर पता नहीं किस हालत में सो गई। दूसरे दिन सवेरे उठते ही मैंने देखा कि मेरी हालत रोज़ाना की तरह ही थी। मेरे कपड़े मेरे बदन पर नहीं थे, मेरा पूरा बदन कपड़ों की जगह कंबल से ढका हुआ था और आज तो मेरे शरीर पर खरोंच के निशान भी थे। आखिर ये खरोंच के निशान कहाँ से आए? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आया। घबराहट के मारे मेरी जान निकल रही थी। पूरा शरीर मेरा इतना भारी हो रहा था कि मुझे अपने बिस्तर से खड़े होने में इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी, लेकिन जैसे तैसे मैं बिस्तर से खड़ी हुई और अंजलि के लिए खाना तैयार कर दिया। उसके बाद जब अंजलि कॉलेज के लिए निकल गई तो मैंने झट से लैपटॉप निकाला और उसमें सब कुछ देखने लगी। उसके बाद जो मैंने कैमरे में देखा उसे देखकर तो मेरी हालत ख़राब हो गई। मैं खुद को जैसे संभाल ही नहीं पा रही थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है। भगवान ने वैसे ही मेरे ऊपर इतना जुल्म कर दिया था और अब ये कौन कौन सा जुल्म था जो सहना बाकी था। मैंने देखा कि मेरे कमरे में दो लड़के आए और मेरे पूरे बदन से कपड़े उतार कर मेरे साथ गंदी हरकतें करनी शुरू कर दिए और मुझे जानवरों की तरह नोचे जा रहे थे। लेकिन मैं तो टच से मस भी नहीं हो रही थी। मुझे कुछ भी नहीं पता था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मैं तो बिल्कुल एक ज़िंदा लाश की तरह पड़ी थी और वो दोनों लड़के मेरे बदन को नोचते हुए मुझे उसी हालत में छोड़कर कमरे से बाहर चले गए। उसके बाद कैमरे में कुछ भी दिखाई नहीं दिया। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा था कि ये लड़के अंदर आए कैसे। मैं तो सोने से पहले पूरे घर को अच्छी तरह बंद करके सोती हूँ, लेकिन अब जो शक की सुई थी वो सीधा अंजलि के ऊपर जा रही थी, क्योंकि उसके अलावा तो कोई घर में था ही नहीं। लेकिन अंजलि भी मेरी तरह एक लड़की ही थी, वो ऐसा कैसे कर सकती है। लेकिन अब तो पूरी सच्चाई अंजलि के मुंह से ही पता चल पाएगी। मैं गुस्से में पूरी तरह आग बबूला हो गई। मुझे अंजलि के ऊपर इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि उसके कॉलेज में जाकर ही उसे घसीटते हुए घर ले आई।
उसने मेरे प्यार का नाजायज़ फ़ायदा उठाया था। मैंने उसे अपनी सगी बेटी की तरह पाला पोसा, इतने दुखों को झेल कर भी उसकी पढ़ाई लिखाई में कोई कमी नहीं आने दी, उसकी हर एक डिमांड को पूरा किया, लेकिन उसने ये सब क्या किया? सच सच बता दो वरना मुझे बुरा कोई नहीं होगा। तभी अंजलि की आंखों से आंसू आ गए। वे हाथ जोड़कर मेरे सामने खड़ी हो गई। वे कहने लगी कि मामी मुझे माफ़ कर दो, मैं लालच में अंधी हो गई थी। दरअसल कॉलेज के लड़कियां हर रोज़ नए नए कपड़े पहनकर आती थी और हर रोज़ महंगी पार्टीज़ करती थी, लेकिन मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं था। तभी सभी लड़कियां मेरी मजाक बनाने लगी कि तुम्हारे पास तो पार्टी करने के भी पैसे नहीं हैं। तो मुझे बहुत गुस्सा आता था, इसीलिए मैंने एक प्लान बनाया कि क्यों ना मैं आपको धंधे में डाल देती हूँ, क्योंकि सरेआम तो धंधे में आप जाने वाली नहीं थी, इसीलिए मैंने आपको धंधे में डालना चाहा और उसके बाद जो पैसे आते थे उनसे मेरे कॉलेज में अपनी शान बढ़ा देती थी। जब से मैं कॉलेज में ज़्यादा पैसे लेकर जाने लगी थी तब से लड़कियां मेरे आगे पीछे घूमती थी और मेरी हर बात मानती थी। आपने इस मान को बनाए रखने के लिए मैं अपना ये जुल्म बढ़ाती गई और ये पाप करती गई। तभी मैंने अंजलि से कहा कि तुम ये सब कैसे करती थी? तभी अंजलि कहने लगी कि मामी मैं अपने हाथ के ऊपर एक बेहोशी की दवा लगाकर लगा लेती थी और जब मैं आपके गले मिलती थी तब जानबूझ के मैं आपके नाक के पास से हाथ ले जाती थी, जिससे वे दवा आप सूंघ लेती थी और आप बेहोशी की हालत में चली जाती थी। वो बेहोशी की दवा इतनी तेज़ थी कि उसे लेने के बाद दस से बारह घंटे तक इंसान चाहे किसी भी होश में नहीं आ सकता था। फिर मैं बाहर जाकर अपने हाथ धो लेती थी। फिर कुछ लड़के आपसे संबंध बनाते और वो लड़के मुझे ढेर सारे पैसे देकर चले जाते थे। जब इतने सारे पैसे आने लगे तो मेरे मन में भी लालच बढ़ गया और मैं ये काम रोज़ाना करवाने लगी। मैंने सोचा कि आपको कुछ पता नहीं चलेगा, सवेरे जब आप उठेंगी तो आपको शरीर भारी बदन लगेगा और आप सोचेंगी कि हो सकता है ये थकावट का कारण है। मैंने ये ज़रा भी नहीं सोचा था कि आपको ये सब कुछ पता चल जाएगा। और रही बात आपके शरीर पर कपड़े ना होने की, तो मैं उन लड़कों को कहती थी कि आपको वापस से कपड़ा पहना दें, लेकिन वे लोग आपको कभी भी कपड़े पहनाकर वापस नहीं जाते थे, आपको उसी हालत में छोड़ जाते थे। अब तो मुझे खुद पर भी शर्म आ रही थी कि मैं एक ऐसी भांजी की मामी हूँ जो इतनी गिर सकती है। तभी अंजलि हाथ जोड़ते हुए बोली कि मामी मुझे माफ़ कर दो, मैं अपनी झूठी शान के लिए ये सब कर बैठी। तभी मैंने अंजलि को धक्का देकर कमरे से बाहर निकाल दिया और अपना कमरा अंदर से बंद कर लिया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मुझे खुद विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं इन हालतों में पहुंच जाऊंगी। मैं बार बार महेश से माफ़ी मांग रही थी कि मैं आपकी भांजी को नहीं संभाल पाई, वे एक ऐसे रास्ते पर चल पड़ी जिसका मैं ज़रा भी ख्याल नहीं कर पाई। मैंने अंजलि के लिए इतना कुछ किया। महेश के जाने के बाद मैंने जब से काम करना शुरू किया था उसके बाद जितने भी पैसे बनते थे वे सब मैं अंजलि के ऊपर ही लगा देती थी। खुद के लिए मैंने आज तक एक जोड़ी कपड़े तक नहीं लिए। मैंने सोचा कि अंजलि को किसी चीज़ की कमी ना हो, लेकिन मेरे इसी प्यार का उसने गलत फ़ायदा उठाया और उसने मेरे साथ वे हरकत कर दी जो करने से पहले इंसान सौ बार सोचता है। मुझे अंजलि पर बार बार गुस्सा आ रहा था, लेकिन मैं कर भी क्या सकती थी। मैं अपने दुख मन से रोते हुए अपने बिस्तर पर पड़ी रही। किसी की बराबरी करने से क्या फ़ायदा, जब हम लोगों की इतनी औकात नहीं है तो हम लोग बड़े लोगों के साथ बैठते ही क्यों हैं। हम लोगों से जितना हो पाता है हम उतना ही करेंगे। खैर, मैं मन में सोचने लगी कि अगर अंजलि मुझे एक बार बोल देती कि मामी कॉलेज की लड़कियाँ पार्टी करती हैं इसीलिए मुझे भी पार्टी करनी है, तो मैं उसे कहीं से भी पैसे लाकर देती, उसके लिए पैसों का बंदोबस्त कर देती। लेकिन उसने एक बार भी मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा और अपने ही दिमाग से सब कुछ कर डाला। उसने मेरी इज्जत के साथ साथ मेरे विश्वास को भी खराब किया था। मैं चाहकर भी उसको माफ़ नहीं कर सकती थी। अब तो मैं जितना हो सकता था उतना अंजलि से दूर रहती थी, लेकिन उसको अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वे इस गलती का बार बार पश्चाताप कर रही थी। फिर मुझे दया आ गई और महेश के बारे में ख्याल आ गया कि वे जहाँ कहीं भी है उनकी आत्मा ज़रूर दुखी हो रही होगी। फिर मैंने अंजलि को माफ़ कर दिया और उसे एक सही रास्ते पर लेकर गई। उसके बाद उसने अच्छे से पढ़ाई करके एक नौकरी पा ली। अब हमारे घर का सुधार पूरी तरह हो चुका था। अंजलि ने गलती करके अपने आप को सुधार लिया था। अब मेरे चेहरे पर यही सोचकर एक मुस्कान आ गई कि देर से ही सही, लेकिन अंजलि एक अच्छी इंसान बन गई है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई है तो हमारे चैनल WaniVoice को LIKE SHARE SUBSCRIBE करना ना भूलें।